Everyone, welcome back to our channel. छोटे छोटे वाक्यों से english बोलना सीखें। अगर आप english सीखना चाहते हैं तो रोज़ practice करें। आज हम सीखेंगे Presentcontinuoustense के बारे में। प्रेजेंट कंटिन्यूअस का यूज़ हम जब काम चलते रहता है, लगातार होते रहता है, तब हम इसका यूज़ करते हैं। हिंदी के वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं लिखा हुआ होता है। सब्जेक्ट के अनुसार हेल्पिंग वर्ब लिखते हैं। इज, एम, आर। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लिखते हैं। वह ब्रेड खा रहा है। वह ब्रेड खा रहा है। He is eating bread. वह क्या कर रहा है? वह खा रहा है। तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का यूज करते हैं। He is eating. ही के साथ इज लिखते हैं। He is eating bread. Mala अच्छी दिख रही है। माला अच्छी दिख रही है। Mala is looking good. Look verb है, इसमें आईएनजी लगा है। जो काम लगातार होता रहता है तब हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस का यूज करते हैं। माला अच्छी दिख रही है। Mala is looking good. मैं अच्छा दिख रहा हूँ। I am looking good. I के साथ हम एम लिखते हैं। मैं अच्छा दिख रहा हूँ। I am good. आप जा रहे हो। You are going. You are going. हम खेल रहे हैं। यू के साथ आर लिखते हैं। यू के साथ आर लिखते हैं। आप जा रहे हो। You are going. हम खेल रहे हैं। वी के साथ भी हम आर लिखते हैं। We are playing. We are playing. वे जा रहे हैं। They are going. दे के साथ भी हम आर लिखते हैं। वे जा रहे हैं। They are going. He, she, it और नाम के साथ हम इज लिखते हैं। You, we, दे के साथ हम आर लिखते हैं। वह नहीं खा रहा है। जब हमें Presentcontinuoustense का नेगेटिव बनाना होता है तब हम सिर्फ इज के बाद नॉट लिख देते हैं। वह नहीं खा रहा है। He is not eating. सब कुछ सेम रहता है, बस हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाते हैं। वह नहीं खा रहा है। He is not eating. वह पतंग नहीं उड़ा रही है। वह पतंग नहीं उड़ा रही है। फीमेल के लिए हम सी लिखते हैं। वह पतंग नहीं उड़ा रही है। She is not flying a kite. She is not flying a kite. यह काम नहीं कर रहा है। यह काम नहीं कर रहा है। It is not working. It is not working. वह नहीं खा रही है। He is not eating.
वह पतंग नहीं उड़ा रही है। She is not flying a kite. यह काम नहीं कर रहा है। It is not working. It is not working. तुम नहीं खेल रहे हो। You are not playing. You are not playing. वे चिढ़ा रहे हैं। चिढ़ाना की English होती है टीज। टीज मीन्स होता है चिढ़ाना। वे चिढ़ा रहे हैं। They are teasing. They are teasing. हम नहीं जा रहे हैं। हम नहीं जा रहे हैं। We are not going. We are not going. तुम नहीं खेल रहे हो। You are not playing. वे चिढ़ा रहे हैं। They are teasing. हम नहीं जा रहे हैं। We are not going. इस स्लाइड में हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस के इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना सीखेंगे। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क लगा हुआ होता है। वाक्य क्या से शुरू होते हैं, अंत में क्वेश्चन मार्क लगा हुआ होता है। क्या वह विद्यालय जा रही है? फीमेल के लिए, स्त्री के लिए हम सी लिखते हैं। सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब लिखते हैं। Is she going to school? क्या वह विद्यालय जा रही है? Is she going to school? क्या वह खाना बना रही है? क्या वह खाना बना रही है? Is she cooking food? Is she cooking food? सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब लिखते हैं। क्या वह विद्यालय जा रही है? Is she going to school? क्या वह खाना बना रही है? Is she cooking food? क्या वह वहाँ जा रही है? Is she going there? Is she going there? Interrogative sentence की पहचान English के वाक्य में हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले लिखी हुई होती है और क्वेश्चन मार्क लगा हुआ होता है। P C T presentcontinuoustense में काम होता रहता है और V one plus I N G लिखते हैं, मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लिखते हैं। अगर आप English सीखना चाहते हैं तो ऐसे ही छोटे-छोटे वाक्य बनाकर english बोलना सीखें। अगर आप English सीखना चाहते हैं तो खुद practice करें और खुद वाक्य बनाना सीखें। इंट्रोगेटिव सेंटेंस के साथ डब्ल्यू एच फैमिली लगाकर वाक्य बनाना सीखें। इंट्रोगेटिव सेंटेंस और डब्ल्यू एच फैमिली वाले सेंटेंस सेम होते हैं, बस सबसे पहले हम डब्ल्यू एच फैमिली लिखते हैं। हिंदी के वाक्य में क्या, कहाँ, कैसे, कब लिखा होता है उसे हम सबसे पहले लिखते हैं। वह क्यों हंस रही है? Why is she laughing? Why is she laughing? सबसे पहले हम डब्ल्यू एच फैमिली लिखते हैं, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब लिखते हैं।
वह क्यों जा रही है? Why is she going? Why is she going? वह क्यों हंस रही है? Why is she laughing? वह क्यों जा रही है? Why is she going? वह खाना क्यों नहीं बना रही है? वह खाना क्यों नहीं बना रही है? Why is she not cooking? Why is she not cooking? जब हिंदी के वाक्य में क्या, कब, कहाँ, कैसे बीच में आए, वाक्य के बीच में आए, तब आप हेल्पिंग वर्ब से पहले डब्ल्यू एच फैमिली लिखेंगे। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हम हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले लिखते हैं। इंट्रोगेटिव और डब्ल्यू एच फैमिली वाले वाक्य में हम सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली लिखते हैं। दिया टिमटिमा रहा है। दिया टिमटिमा रहा है। Is the lamp flickering? Is the lamp flickering? दिया टिमटिमा रहा है। Is the lamp flickering? क्या इसका स्वाद आ रहा है? क्या इसका स्वाद आ रहा है? इट के साथ भी हम इज़ का यूज़ करते हैं। Is it tasting? क्या इसका स्वाद आ रहा है? Is it tasting? He, she, it और नाम के साथ हम इज़ का यूज़ करते हैं। क्या यह अच्छा काम कर रही है? Is it working well? Is it working well? दिया टिमटिमा रहा है। Is the lamp flickering? क्या इसका स्वाद आ रहा है? Is it tasting? क्या यह अच्छा काम कर रही है? Is it working well? Is it working well? अगर आप English सीखना चाहते हैं तो रोज़ practice करें, छोटे छोटे वाक्य बनाना सीखें। English सीखना बहुत आसान है। Practice करके आप english बोलना सीख सकते हैं। इस स्लाइड को ध्यान से देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि इंट्रोगेटिव के साथ डब्ल्यू एच फैमिली के वाक्य कैसे बनाते हैं। सबसे पहले W H family plus helping verb plus subject plus main verb plus other word. यह काम क्यों कर रहा है? यह काम क्यों कर रहा है? Why W H family, helping verb is, working main verb, other word this. Why is this working? यह काम क्यों कर रहा है? Why is this working? तुम कहाँ रहती हो? तुम कहाँ रहती हो? Where W H family, do helping verb, you subject, live main verb. तुम कहाँ रहती हो? Where do you live? Where do you live?
तुम कहाँ रह रही हो? मतलब कि इस समय आप कहाँ हो? Where are you staying? Where are you staying? Where are you staying? He, she, it और नाम के साथ हम इज़ का यूज़ करते हैं, हेल्पिंग वर्ब इज़ लगाते हैं। यू आर दे और प्लूरल नाउन के साथ हम आर लिखते हैं। आई के साथ हम एम लिखते हैं। आई के साथ हम एम लिखते हैं। एम का यूज़ हम सिर्फ आई के साथ करते हैं। आई के साथ हम एम लिखते हैं। आई के साथ सिंपल, निगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना सीखेंगे। मैं जा रहा हूँ। I am going. मैं जा रहा हूँ। I am going. मैं नहीं जाता हूँ। I am not going. I am not going. मैं जा रहा हूँ। I am going. मैं नहीं जा रहा हूँ। I am not going. क्या मैं जा रहा हूँ? Am I going? Am I going? मैं जा रहा हूँ। I am going. मैं नहीं जा रहा हूँ। I am not going. क्या मैं जा रहा हूँ? Am I going? Am के बाद नॉट लगाने से नेगेटिव बन जाता है और सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब लिखने से वो इंट्रोगेटिव सेंटेंस बन जाता है। मैं उससे बात कर रहा हूँ। I am talking to him. I am talking to him. अगर यहाँ पर फीमेल की बात होती तब हम फीमेल के लिए हर लिखते हैं। मैं अंग्रेजी सीख रहा हूँ। मैं अंग्रेजी सीख रहा हूँ। I am learning English. I am learning English. मैं उससे बात कर रहा हूँ। I am talking to him. मैं अंग्रेजी सीख रहा हूँ। I am learning English. मैं फल नहीं खा रहा हूँ। I am not eating fruit. I am not eating fruit. मैं फल नहीं खा रहा हूँ। I am not eating fruit. मैं वहाँ क्यों जा रहा हूँ? मैं वहाँ क्यों जा रहा हूँ? जब वाक्य के बीच में क्यों आता है तब हम उसे सबसे पहले लिखते हैं। मैं वहाँ क्यों जा रहा हूँ? Why am I going there? Why am I going there? Interrogative negative sentence बनाना सीखें। इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस कैसा होता है, आइए वाक्य के जरिए समझते हैं।
मैं वहाँ क्यों नहीं जा रहा हूँ? जब इंट्रोगेटिव के साथ नहीं आए, वाक्य में नहीं लिखा हुआ आए, तब हम उसे इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस कहते हैं। मैं वहाँ क्यों नहीं जा रहा हूँ? Why I am not going there. Why I am not going there. पहले हम वाई हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट, उसके बाद हम नॉट लिखते हैं, फिर मेन वर्ब। यू के साथ हम आर लिखते हैं। वाक्य के अंत में हैं या हो लिखा हुआ होता है। आप कहाँ काम कर रहे हैं? आप कहाँ काम कर रहे हैं? Where are you working? Where are you working? आप कहाँ काम कर रहे हैं? Where are you working? तुम उसे क्यों चिढ़ा रहे हो? तुम उसे क्यों चिढ़ा रहे हो? चिढ़ाना की English होती है टीज। जब हम किसी को तंग करते हैं तब हम उसे English में टीज कहते हैं। तुम उसे क्यों चिढ़ा रहे हो? Why are you teasing her? Why are you teasing her? तुम क्या सामान ले रहे हो? तुम क्या सामान ले रहे हो? What items are you taking? What items are you taking? अगर आपको थोड़ी भी ग्रामर नहीं आती तो आपके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल है। ऐसे ही छोटे-छोटे वाक्य बनाकर english बोलना सीखें। आइए और कुछ एग्जाम्पल्स के ज़रिए सीखते हैं। वे फल खा रहे हैं। वे फल खा रहे हैं। They are eating fruit. They are eating fruit. हम देख रहे हैं। हम देख रहे हैं। We are seeing. We are seeing. बच्चे खेल रहे हैं। बच्चे खेल रहे हैं। यू, वी, दे और प्लूरल प्रोनाउन के साथ हम आर का यूज करते हैं। चिल्ड्रेन प्लूरल नाउन है तब हम यहाँ पर आर लिखते हैं। The children are playing. आप लंदन में रह रहे हैं। आप लंदन में रह रहे हैं। You are living in London. You are living in London. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.